हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में तो हम लोग अभी सबसे ज़्यादा जो लेटेस्ट न्यूज़, ब्रेकिंग न्यूज़ ही हम लोग इसको कह सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त बड़ी न्यूज़ है जो कि हम लोगों ने अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर जी ने लगभग थर्टी मिनट्स का जो हम लोगों को पूरे कंट्री को एड्रेस किया, उससे रिलेटेड कुछ हम लोगों को इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पे देखनी है। सबसे पहली अगर कोई बात रहेगी इंपॉर्टेंट तो सबसे ज़्यादा बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन पूरा भर दिया है, वही एक ही नंबर से है, वही ट्वेंटी। यस दोस्तों, 20 लाख करोड़ का stimulus package to restart the economy यहाँ पे इंडिया ने अनाउंस कर दिया है। सो बहुत ही ज़बरदस्त एंड बड़ी न्यूज़ हम लोग को यहाँ पे देखने को तो मिल रही है एंड इसका इम्पैक्ट क्या होगा वो भी हम लोग को यहाँ पे ज़रूर देखना है। बट मैं आप लोगों को वापस कह रहा हूँ कि जल्दबाजी जल्दबाजी नहीं, आप लोगों ने पूरी न्यूज़ क्या है वो ध्यान से समझनी चाहिए, जो कि प्राइम मिनिस्टर ने क्लियरली अपने भाषण में कहा है। आप चाहो तो वापस एक बार उसको चेक कर सकते हो, उससे आप लोगों को यहाँ पे सारी चीज़ें समझ में आ सकती है। मतलब मैं आप लोगों को यहाँ पे समझाने की पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए, सबसे पहली बात, जैसे आप लोग देख सकते हैं, Prime Minister Narendra Modi on Tuesday announce the long awaited stimulus package of ना रुपीज़ ट्वेंटी ट्रिलियन, या फिर आप बोल सकते हो 20 लाख करोड़ का जो पैकेज है for an business and the workers to soften the devastating the blow from the corona virus lockdown that has pushed a many companies to brink of an bankruptcy with a revenue and cash flow disappearing overnight. So overall बताने का मकसद यही है कि 20 लाख करोड़ तक का पैकेज यहाँ पे बिजनेस एंड वर्कर्स के लिए यहाँ पे अनाउंस कर दिया गया है। अगर मैं बात करूँ ये पैकेज का साइज कितना है तो हम लोग देख सकते हैं लगभग 10% हम लोग कह सकते हैं हमारे इंडिया की जीडीपी के बराबर हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सो बहुत बड़ा पैकेज यहाँ पे अनाउंस तो किया है, जो कि हम लोग यहाँ पे अप्रिशिएट करना चाहिए। सो दोस्तों, जैसे मैंने शुरुआत में बोला कि आप लोग थोड़ा सा जल्दबाजी कर रहे हैं। जल्दबाजी मतलब क्या, क्या 20 लाख करोड़ का पैकेज अनाउंस नहीं किया? बिल्कुल किया है, बट पूरा का पूरा हमारा नहीं है। मतलब यही तो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जो कि नरेंद्र मोदी जी ने भी अपने भाषण में बता दिया था। नेक्स्ट लाइन ही आप लोग ध्यान से सुन सकते हो, इसका बाइफर्केशन होने वाला है। मतलब आप लोग यहाँ पे देख सकते हो जो 10% जीडीपी मतलब 20 लाख करोड़ का जो पैकेज है वो यहाँ पे किस किस चीज़ों को फोकस करने वाले हैं आप देख सकते हो। On a land, labour, liquidity and law and include the monetary easing announce by the Reserve Bank of India. तो याद रखना ये सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ हमारे लिए नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि पूरा का पूरा हमारे अगर Stock Market से रिलेटेड अगर मैं बात करूं तो ऐसा नहीं है, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो लिखी हुई है। एंड ये जो पैकेज है 20 लाख करोड़, ये इन चीज़ों में यहाँ पे बंटने जा रहा है। सो इसका बाइफर्केशन क्या है ये हम लोगों को फाइनेंस मिनिस्ट्री बताएगी शायद से कल या फिर परसों, जो कि प्राइम मिनिस्टर ने अपने भाषण में भी बताया है। तो ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान में सुननी चाहिए। तो यस, 20 लाख करोड़ का पैकेज तो ज़रूर देखने को मिला है, बट इसमें जो होने वाली है ये हिस्सेदारी है कि कौन कौन से सेक्टर में ये जाने वाला है वो भी हम लोगों को यहाँ पे डीपली स्टडी जरूर करना चाहिए। एंड स्टडी तब करेंगे जब फाइनेंस मिनिस्ट्री इसका बाइफर्केशन अनाउंस करेगी, जो कि प्राइम मिनिस्टर के भाषण के हिसाब से जो उन्होंने एड्रेस किया था कंट्री के हिसाब से, शायद से कल के ही दिन हम लोगों को या फिर आने वाले दो से तीन दिन में ही ये सारी चीज़ें देखने को मिल सकती है। बट स्टिल जैसे मैंने कहा कि अगर 20 लाख करोड़ को अगर हम लोग डिवाइड भी करते हैं लगभग चार से या फिर पाँच से, स्टिल अगर जो हमारे लिए जो पैकेज आ सकता है वो बहुत बड़ा हो सकता है एंड वो ऑलरेडी होना ही चाहिए। सो इसका सेंटिमेंट बाजार के ऊपर ऑब्वियसली पॉजिटिव तो दिखना ही चाहिए। इतना बड़ा पैकेज जो एक्सपेक्टेशन से भी बहुत ही बढ़कर हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो इसका कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं हो सकता। उसी के साथ साथ प्राइम मिनिस्टर जी ने और भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई है जो कि आप उनके भाषण में ही सुन सकते हो, जो कि उन्होंने बताया था कि यूजुअली आप लोगों ने खुद के ऊपर अभी ज़्यादा फोकस करना चाहिए। मतलब आप सभी लोगों को पता है जिस तरीके की इकोनॉमी की हालत बाकी हर एक देश में हम लोगों को देखने को मिले, जो कि हमारे देश में भी अब हम लोगों को ख़राब होते हुए देखने को मिल रही है थोड़ी थोड़ी करके, तो ये आगे जाके बहुत बड़ी हो सकती है। तो इसीलिए आप लोगों ने खुद के ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाहिए, खुद के ऊपर ज़्यादा बिलीव करना चाहिए एंड जो काम आप खुद कर सकते हो उससे ही आप लोगों ने यहाँ पे कमाई करनी चाहिए, जो कि उन्होंने यहाँ पे डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली बोलने की कोशिश ज़रूर की है, सेल्फ रिलायंस स्ट्रेटजी। सो ये जो पैकेज हम लोगों को देखने को मिला है ये पूरा का पूरा पैकेज बहुत बड़ा है एंड जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे स्टेट ने भी यहाँ पे बहुत सारी रिक्वेस्ट सरकार की तरफ से, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की और यहाँ पे रखी गई थी, उसी को देख के हम लोगों को ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। The state had have been seeking a support to the MSMEs infrastructure project such as an power, easing of an interest rates on a loan and assured the market access to the agricultural produce. So ये सारी चीज़ें इसी में कवर हो रही है दोस्तों, ये भी आप लोगों ने यहाँ पे डीपली समझना चाहिए। उसी के साथ साथ और भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें उन्होंने यहाँ पे बताई, जैसे कि रीओपनिंग ऑफ एन इकोनॉमी, मतलब कंप्लीटली अगर हम लोग बात करें कि यहाँ पे लॉकडाउन हटने से रिलेटेड, तो फिलहाल तो एज सच उन्होंने सेपरेटली इससे रिलेटेड डिटेल बातें तो नहीं बताई, बट उन्होंने यही कहा है कि अगर हम लोग बात करें कि जो कोरोना वायरस से रिलेटेड जो हॉटस्पॉट्स रहेंगे या फिर अगर जो क्रूशियल एरियाज यहाँ पे रखने वाले हैं उनसे रिलेटेड यहाँ पे हम लोग को बहुत कुछ रेस्ट्रिक्शन जो कि बहुत ही टाइट हो सकती है, बट इसको रीओपन तो करना ही पड़ने वाला है। सो हम लोग ये ज़्यादा देर तक इसको स्ट्रेच नहीं करेंगे। एंड उन्होंने ये भी कहा है कि इसका जो जितना भी रूल्स एंड रेगुलेशन रहेंगे, कहाँ कहाँ पे ये अप्लाई हो सकता है नहीं हो सकता है, ये आप लोगों को एटीन सेवनटीन्थ में है, उससे पहले आप लोगों को एक दो दिन पहले देखने को मिल सकते हैं। एंड जैसे कि गवर्नमेंट ने यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ने क्लियर कट कहा है कि अगर ऐसा नहीं किया जा सकता है तो बहुत सारे कॉर्पोरेट्स है जो कि बैंक्रप्सी और की यहाँ पे बढ़ सकते हैं। आप देख सकते हैं फियर ऑफ एन बैंक्रप्सी, उसी के साथ साथ जो बहुत सारे मजदूर लोग हैं कि ये लॉकडाउन ज़्यादा अगर स्ट्रेच हो जाता है तो कोरोना रह जाएगा साइड, हम लोगों को किसी और चीज़ों से ही यहाँ पे दिक्कतों का सामना यहाँ पे करते हुए देखने को मिल सकता है। एंड इसीलिए इतना बड़ा पैकेज भी यहाँ पे सरकार ने घोषित किया है, जो कि एक बहुत ही वेलकमिंग स्टेज तो ज़रूर है।
तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हाईलाइट्स के फॉर्म में 20 लाख करोड़ का यहाँ पे अनाउंसमेंट किया है इकोनॉमिक रिलीफ पैकेज। अगर हम लोग बात करें लॉकडाउन 4 की, जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया न्यू गाइडलाइंस रूल्स यहाँ पे आने वाले, जो कि हम लोग को बिफोर 18 मई से यहाँ पे पहले देखने को मिलने वाले। अभी तक कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है। एंड जो ये इंपॉर्टेंट बातें थी दोस्तों, याद रखना, ये 20 लाख का बाइफर्केशन क्या है ये हम लोग को फाइनेंस मिनिस्ट्री यहाँ पे बताएगी, उसके ऊपर ध्यान रखना है। बट हम लोग देख सकते हैं special economic packages for an our labours, उसी के साथ साथ फार्मर्स भी है, हॉनेस्ट टैक्स पेयर भी है, एम एस एम ईज भी है, एंड उसी के साथ साथ जो इंडस्ट्री है, अलग-अलग चीज़ें हैं, इन सारों को यहाँ पे कवर करके 20 लाख करोड़ का पैकेज बना है। इसलिए मैंने कहा कि जल्दबाजी नहीं करनी, इसमें से जो बाइफर्केशन रहने वाला है वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, जो कि फाइनेंस मिनिस्ट्री यहाँ पे हम लोगों को आने वाले कुछ ही दिनों में ये सारी चीज़ें ज़रूर बता सकते हैं। उसी के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी देखने को मिली, जैसे कि government readies a power sector bail out package. So ये भी एक अच्छी खासी थोड़ी सी न्यूज़ हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो, इस पैकेज में यहाँ पे पावर सेक्टर के जो बिजनेस है उनको क्या-क्या फ़ायदा हो सकता है आप लोग देख सकते हैं। The power sector bail out package में involve temporary reducing electricity tariff, उसी के साथ साथ providing a concessional finance and clearing around a rupee 1 trillion in outstanding dues of an discuss by the state owned financial institutions. So ये भी हम लोग कह सकते हैं जिससे रिलेटेड पावर सेक्टर में भी हम लोग को थोड़ी बहुत अच्छी खासी राहत देखने को मिल सकती है। सो, दोस्तों उसी के साथ साथ आप लोगों को अगर बिजनेसेस ढूंढने की किसको इसका फ़ायदा हो सकता है, तो प्राइम मिनिस्टर ने कुछ भाषण में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी यहाँ पे नोट डाउन किए थे। जैसे कि उन्होंने कहा था कि पहले पीपीई किट से रिलेटेड हमारे इंडिया में कोई भी मैन्युफैक्चरिंग नहीं होती थी, जो कि अभी लगभग 2 लाख पीपीई किट्स खुद इंडिया मैन्युफैक्चर करता है। एंड उसी के साथ साथ एन नाइन्टी फाइव मास्क जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि हमारे इधर बहुत ही हार्डली मैन्युफैक्चर हुआ करते थे, तो वो भी लगभग यहाँ पे 2 लाख यहाँ पे हम लोगों को डेली बेसिस के ऊपर यहाँ पे बनाते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड इसीलिए मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ अभी एन नाइन्टी फाइव मास्क कौन सी कंपनी बनाती है, तो थ्री एम इंडिया। यस दोस्तों, उसका शेयर भी मार्केट में अवेलेबल है, जो कि बहुत ही बहुत ही महंगा है। तो ये आप लोगों ने खुद स्टडी करना है। मैं जैसे हमेशा बोलता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। पहले सबसे पहले आप लोगों ने अपने आप को शांत करना है। बहुत सारे लोग इतना फास्ट शुरू हो जाए, सर ट्वेंटी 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 आ गया, इतना बड़ा पैकेज आ गया, अभी क्या करना चाहिए। बहुत ही शांत से आप लोगों ने ठंडे दिमाग से सोचना है कि यहाँ पे कौन-कौन सी चीज़ों के ऊपर इसका फ़ायदा हो सकता है, जो, जो कि मैं अभी भी आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। अभी आप लोगों ने फोकस रखना है, तो जैसे मैंने कहा कि पावर जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, इन शेयर्स के ऊपर फोकस रखना है। हालांकि मैं आप लोगों को यहाँ पे स्टार मार के बताना चाहता हूँ कि मैं पावर जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन का कोई भी शेयर मेरे पोर्टफोलियो में यूजुअली नहीं रखता हूँ। ये हमेशा न्यूज़ बेस के ऊपर चलने वाले स्टॉक्स रहते हैं एंड इसलिए इनमें जो लॉन्ग ड्यूरेशन वाली जो ताकत होती है वो मुझे नज़र नहीं आती है। बट स्टिल मैंने आप लोगों को कहा क्योंकि थोड़ी बहुत यहाँ पे टैरिफ में रिलीफ मिल सकती है, कुछ कंसेशन मिल सकता है, इसके बदौलत हम लोग कह सकते हैं जो ट्रेडर्स होते हैं, Intraday Trading करना जिनको ज़्यादा ही पसंद होता है, ट्रेडर्स के हिसाब से ये सारे स्टॉक वो ज़रूर यहाँ पे फोकस रख सकते हैं। बट स्टिल जैसे मैंने कहा कि इतना ही न्यूज़ सुन के आप लोगों ने खुश नहीं होना चाहिए, बाकी भी बाइफर्केशन क्या है इसके ऊपर भी नज़र रखनी चाहिए। बट ये पावर एंड जनरेशन से रिलेटेड, डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड ये स्टॉक्स है जिनके ऊपर आप लोगों ने फोकस यहाँ पे रख सकते हो, जो कि न्यूज़ बेस के ऊपर से ये हलचलें ज़रूर दिखा सकते हैं। उसके बाद जैसे मैंने कहा कि एन नाइन्टी फाइव मास्क की यहाँ पे जिक्र की है, दो लाख मास्क डेली बेसिस के ऊपर बन रहे, तो यस दोस्तों यही वो स्टॉक है थ्री एम इंडिया, लगभग अठारह हज़ार के आसपास ये स्टॉक चल रहा है। तो ऐसा कोई बात नहीं कि डायरेक्टली ये स्टॉक में अभी कुछ रैली आ जाएगी, ये चालीस पचास हज़ार का हो जाएगा, ऐसी नहीं है। ये सारी चीज़ें ऑलरेडी चल रही थी, सभी लोगों को ऑलरेडी पता है, ये सिर्फ क्लैरिफिकेशन उन्होंने आपके सामने यहाँ पे रख दिया है। सो दोस्तों ओवरऑल आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो अनाउंसमेंट थी वो बहुत ही गजब की थी। दस परसेंट जी डी पी का हमारे इंडिया का पूरा यहाँ पे ये पैकेज देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही गजब का पैकेज है। एंड इसका फायदा अगर हम लोग यहाँ पे देखें, इवन दो बाइफर्केशन में कितना भी हो जाए, यहाँ पे फायदा तो ज़रूर मिलने वाला है। सो Stock Market के लिए बातें ज़रूर अच्छी है, थोड़ा बहुत हम लोग को उछाल भी यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। बट जैसे मैंने कहा, इस प्रति ये न्यूज़ के बाद Stock Market अच्छा भाग भी सकता है, बट आप लोगों ने ज़्यादा उत्तेजित नहीं होना चाहिए। बहुत सारे लोग भूल जाते हैं कि अरे हम लोग बेरिश मार्केट में हैं, अभी भी सिचुएशन क्या है वो आप लोगों ने भूलनी नहीं चाहिए। सो यही मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर्स है वो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताया बहुत बार, उन्हीं के ऊपर आप लोगों ने फोकस रखना है। निफ्टी फिफ्टी के जो टॉप शेयर्स है उन्हीं के ऊपर फोकस है। ये न्यूज़ सुनने के बाद कुछ अच्छे स्टॉक्स जो है वो तो हम लोग को रिएक्शन देते हुए देखने को जरूर मिल सकते हैं, बट इसमें प्रॉब्लम ये हो जाता है कि कुछ खराब स्टॉक है वो भी जोश में आ जाते हैं, बीस बीस परसेंट भाग सकते हैं। सो यहाँ पे ऐसे स्टॉक के पीछे आप लोगों ने नहीं भाग-, भागना है, जो कि आप लोगों को पता है मैं हमेशा निफ्टी फिफ्टी लार्ज कैप से जुड़े हुए स्टॉक आप लोगों को बताता हूँ, तो इन्हीं स्टॉक के ऊपर आप लोगों ने नजरें यहाँ पे रखनी है। और जैसे मैंने कहा कि ये स्टिमुलस पैकेज है, ये सपोर्टिंग रोल किरदार का यहाँ पे रोल किरदार करने वाला है। सो इसका अर्थ ये नहीं कि यहाँ पे कोरोना खत्म हो गया, लॉकडाउन खत्म हो गया, सब कुछ ठीक हो गया। ये सारी चीज़ें हम लोग को ज़रूर यहाँ पे भागते हुए देखने को मिल सकती है, क्योंकि वॉरेन बफे जी को भी क्वेश्चन पूछा गया था कि डो जोन्स तो ज़बरदस्त भाग रहा है, डो जोन्स तो कितना नीचे आया था, सत्रह अठारह तक आ चुका था, अभी तो चौबीस तेईस तक आ चुका है। सो उन्होंने भी ये कहा था कि वहाँ पे भी दस परसेंट तक स्टिमुलस पैकेज लाया गया था, जो कि एक्चुअली रिक्वायर्ड नहीं है। एंड वॉरेन बफे जी ने ये भी कहा था कि ये जो दस परसेंट है वो कुछ ज़्यादा ही है, सो ये कभी भी मार्केट को नीचे लेके आ सकता है। तो ये भी चीज़ आप लोगों ने एनालिसिस करनी चाहिए, ये सारी चीज़ों को स्टडी करना है। मैं भी यहाँ पे स्टडी करने वाला हूँ, उसके बाद यहाँ पे डिसाइड करेंगे। बट यही कहना चाहूँगा, न्यूज़ बहुत ही अच्छी थी एंड ये भी याद रखना है कि अच्छे फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर्स हैं, उनको छोड़ना नहीं है, उन्हीं में हम लोगों को कायम यहाँ पे रखना है। अगर वो भाग जाते तो भी अच्छी बात है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी कि फोमो ये ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हाथ से मौका छूट गया, मार्केट आज भी प्रेशर में, ये भी चीज़ आप लोगों ने ज़रूर कंसिडर करनी चाहिए। एंड जो मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे उसका बाइफर्केशन क्या है, वो भी फाइनेंस मिनिस्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है, उसके ऊपर भी आप लोगों का नज़र यहाँ पे होना चाहिए।
सो आई होप आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो ज़रूर इसको लाइक करना एंड फर्स्ट टाइम इन चैनल को विजिट किया होगा तो ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।